नमस्कार फ्रेंड्स मैं नाम पबलू उर्मा पेपर हैकर में आपका स्वागत है आज हम देखेंगे यहाँ पर बीए थर्डी यह वालों के लिए होंसाइंस का फर्च पेपर साइकेंड पर ना क्या रहने वाला है सेकेंड पर होगा आगर है निविश्टी वालों के लिए mcq क्यारे निवला mcq इसका नोट्स चाहिए कहा मिलेगा भई नोट्स मिलेगा आपका discussion में है ना जो नोट्स होगा वो कहा मिलेगा discussion मिलेगा तो बहां जाके आपको बिल्कुल download करना है क्योंकि mcq question भई आपके बनना है तो एक भी question चूटना नहीं चाहिए तो इस प्रकार से आपको नोट्स लेना पड़ेगा पढ़ना पड़ेगा ठीक है तो नोट्स नीचे discussion मिलेगा बहां जाके आप ले सकते हो और बात करते हैं थिए इनकी यहाद करना है बस्तर बिज्ञान क्या है इसका महात्व कपास के उत्पादन तथा उन उत्पादन के बारे में यहाँ पर बताना है इसकी थिए बहुत महात्पूर है थिए पढ़कर हाइडिंगों को याद धिरू करना है बात करते हैं नेक्स कुशन प्रकाई धागा क्या है इसके प्रकार मूल भूत बुनाईया कौन कौन सी है होती है इनके बारे में आपको बताना है हाइडिंग डालकर ध्यानकना कौन कौन सी बुनाईया है उन्हें हैडिंग में लिखि सब्सक्राइब करते हैं के पुष्ण को आगे लिखना है तुमारा पणीस्कृती क्या होती है bleaching प्रिक्रिया से बस्तर में क्यों और कैसे परिवर्तन होता है जो bleaching प्रिक्रिया होती है उससे बस्तरों में क्यों और कैसे परिवर्तन होता है इसके बारे में बताना है ठीक है और परिस्कृती होती क्या है इसको समझाना है heading के नुशार डाल का ठीक है बात करते हैं तो रह Vocêsear के पुर्जो के नाम आपको बताना है ठीक है पुर्जो के नाम किसे डालना है heading से डालना है उसके बारे में theory लिखना है थोड़ी फ्यान अकना है कॉन कौन कौन सी खराबगिया आ सकती है है this माल मैं आपको बताना है ठीक है heading डालकर next भरते नेक्स कारा數 अगे देखते हैं यहार सीलाई के कौन-कौन से उपकड़ होते हैं उन्हें किस परकार लेना चाहिए द्यानकना है है हैडिंग को मिस नहीं करना ओंय आफ लिखोगे ठीक है तेयोरी उस पर heading होना चाहिए बात करते हैं सिलाई मशीन की देखबाल कैसे की जाती है इसके बस्त्रों के चुनाब में किन-किन बातों का दिहान रखना चाहिए ठीक है अब त्योरी वाइस क्या करना है पहले हैडिंग डालना है फिर तुरी लिखना है इसके ठीक है आगे देखते हैं नेक्स कुछन रखाया तुमारा गिरह उपयोगी बस्त्र जो होते ह उनके बारे मताना है और कॉले जाने वाली लड़कियों के लिए बस्त्रों का चुनाब कैसा होना चाहिए यह भी आपको लिखना है हेडिंग डाल कर बात करते हैं परीधान रचना जो होती है ना परीधान रचना के मूल वुद सिद्धांत कौन कौन से हैं यहाँ पर इनक कॉना और चांदी किस परिकार के तन्तु है उनकी विसेश्थाइं भी आपको यहाँ पर बता देना है ठीक है है डाल कर बताना है सारी किसारे बात करते हैं यहाँ बात करते हैं यहां परिसज्जा जो नकासी परिसज्जा होती है उसके बारे में बताना है रंग बस्तर पर कैसे चड़ते हैं इसको हैडिंग डाल कर समझाना है ठीक है बात करते हैं स्क्रीन छपाई पर टिपड़ी आपको लिखना है यह नहीं कि टिपड़ी वैसे लिखते जा रहा है है एडिं तो यहां पर क्या करना है सभी लोग इसका स्कीन सोड़े लोग कौन-कौन से क्यूशन इंपोर्टेंट है और अपनी बुक में मतलब जो अपनी ले रखी है तुमें सीरी लेक्ट है बुक लेक्ट है आपने आपने तो बहां जाके आप पड़ सकते हो यह आप पमारे दिस्कपसे नोट से वहां पर भी डानलोड करके आप सबढ़ सकते हो ठीक है तो यह बहुत इंपोर्टेंट है सारे के सारे क्योशन ध्यान से देख लेगा बिल्कुल तो इतने ही क्योशन है ज्यादा-पंदर क्योशन है इनकोई पढ़ना है और इनकी ही हैडिंगों को आपक आपको याद हो जाएं क्योंकि हैडिंग के विस पर ही आपको नंबर दिये जाते हैं तो फ्रेंट्स लाइक करना शेर करना चैनल को सब्सक्राइब करना तो फ्रेंट्स जैहिन जैभारब